सुनते आए हैं कि योगियों ने हिमाले पर जाकर के तपस्या की है वहाँ जाकर के ही उनको सिध्धिय प्राप्त होई है सुनते आए हैं कि अगर अध्यात्मिक मुचाईयों को छूना है तो कंद्राओं में जाकर के अभ्यास करना होता है और हम आज के एड़वांस समाज में रह करके इन बातों को हासी के साथ टाल देते हैं सोचते हैं कि यह गलत है नहीं वो गलत नहीं है हमारी सोच गलत है और वो इसलिए गलत है कि हम मनन नहीं करते हैं अभ्यास करते हुए मुझे भी कई बार यह लगता था कि हिमाले पर जाकर के क्या जरूरी है योग साधना क्या कंद्राओं में जाकर के जरूरी है योग साधना तब तर्क बुद्धिये कहती तियर वो आज भी कहती है कि अगर हम संसार को ले करके बन में जाएंगे तो बन में तो चले जाएंगे लेकिन बन नहीं पाएंगे हमें अगर बनना है तो बन में इस तरीके से जाएं कि संसार पीछे छूटना चाहिए यहां रहकर के हम हिमाले की उचाईयों की और कंदराओं की बात सोचते हैं बन की बात सोचते हैं और बन में जाकर के हम जगत को अपने साथ ले जाते हैं सुख सुविधाय ले जाते हैं, इंटरनेट मुबाइल ले जाते हैं और जो कुछ ले जा सकते हैं ले जाते हैं कि पता नहीं वहाँ पर किस चीज की जरूरत पड़ जाए अगर जरूरत पूरती का साधन ये दुनिया ही है तो फिर इसे छोड़ने की जरूरत क्या है ये जरूरत पूरती का साधन नहीं है ये प्रियोग शाला है जितने साधन चूटेंगे और हम सिर्फ जो उपलब्द साधन परमात्मा के द्वारा दिये हुए है हमारा तन, हमारा मन, बुद्धि, एहंकार उसका प्रियोग करेंगे ठीक से तो हम फसेंगे नहीं वरना है फसने के साधन है और जब हम आचरण में इस तरह का प्रक्रिया ले आएंगे तब हम समझ पाएंगे कि वास्तों में रिशियों ने ठीक कहा था कि बन में जाकर के खाली काम नहीं चलेगा महां सेर सपाटे के लिए नहीं जाएंगे बलकि अगर लोक में रह करके भी कबीर को लें, नानक को लें, रामकृशन परमहन्स को लें और जितने ऐसे जनों कहते हैं कि दिव्वे विभूतिय हुई हैं उन्होंने इस जग में रह करके ही जग के दाइतों को निभाते हुए ही मानवता के कल्यान के लिए अपने इस जीवन उर्जा को होम करके ही अपने दिव्यत्व को जगाया है और ऐसा जगाया है कि वो तन से यहां काम करते थे लेकिन उनकी चेतना हिमाले पर रहती थी हिमाले पर रहने का मतलब उचाई पर दुनिया का सबसे बड़ा परवत है सबसे उचा परवत है तो हमारे शरीर में जो सबसे उचा स्थान है जब हमारी चेतना वहां विद्वान रहने लगती है जिसको हम कहते हैं सहस्रार यानि श्रीर का सबसे उचा हिस्सा तब हमें कह सकते हैं कि हमें दिव्यत्र की प्रापती हुए जिसको जो भी सादक है वो सब समझते हैं इसको अलग आस्था के लोग भी हमारे मैं तो कभी-कभी इसलाम पर चर्चा करता हूं इसलामिक भाईयों के साथ तो वो कहते हैं कि वो यह खुदा जो है वो साथमे आस्मान पर रहता है तो मै विद्यमान हो और फिर कंद्रा में जाना अगर हम जंगल वाली भौतिक कंद्रा को ढूंडेंगे तो वहां तो हमें सांप बिच्छू जोंक पता नहीं क्या-क्या मिल सकता है मकडियें बड़ी-बड़ी लेकिन हमें पता होना चाहिए कंद्रा का मतलब यह कि जो बाहर का आ सुखपावे सुंदरी ब्रह्म जलक के सीस तो जो हमारे अंतश्चेतना हैं उसमें बाहरी शरीर का पहचान छोड़ें बाहरी रंग है रूप है मोटा है पतला है इस्तरी है पुरुष है हिंदोस्तानी पाकिस्तानी जापानी इनको छोड़ो और कंद्रा में जाओ तो जित त्यों त्यों उजवल होए उतना ही है मुझले होते चले जाएंगे और जितना बाहर की तरफ रहेंगे बाहर की दौड़ करेंगे रूप रस गंद इसमें रह जाएंगे तो वह तो है ही और देखो कमाल की बात कि जितना हम अंदर जाते हैं उतना हमारे जो यह इंद्रिये नहीं हैं इनकी भी ठकान कम होती हैं यह एक्स नहीं होती हैं लंबे समय तक हमारी आँक dialogue काम करेंगे कान ठिक काम करेंगे घ्रांड ठीक काम करेंगे। यह मुफतम में मिल जाते हैं अगर हम इनके पीछ दौडेंगे तो फिर इनको भी दौड़ना पड़े यह जादे क्रियाशिल हो जाते हैं तो इसलिए कंद्रा में जाकर के योग साधना हमेशा होगी और हिमाले पर जाकर के योग साधना हमेशा होगी यह हमारा सोच है कि वह हिमाले जिसका जिक्र रिशी कर रहे हैं वह कौन सा है वह कंद्रा जिसमें जाकर के साधना होनी है वह कह झाल